नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे यूपी demolition, जो उत्तर प्रदेश में अभी डिमोलिश कर दिया गया एक एक्यूज्ड का घर, उसके बारे में बात करेंगे। जो लीगल डेवलपमेंट है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। लेकिन इससे पहले हमें यह समझना होगा कि आखिर demolition की नौबत क्यों आई, आखिर क्यों demolition किया गया, क्या रीजंस थे, जनता को क्या बताया गया, कोर्ट में क्या बताया गया है, इसके बारे में हम बात करते हैं। लेकिन इससे पहले जो ब्रीफ फैक्ट है उस फैक्ट को समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले national spokesperson of party, Bharatiya Janata Party, BJP एक पार्टी है भारत में, उसकी नेशनल स्पोक्स पर्सन है नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल जो कि दिल्ली में मीडिया हेड हैं। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक ट्वीट किया और नुपुर शर्मा जी ने कुछ बयान किया प्रोफेट मोहम्मद के बारे में, अनाप शनाप की चीज़ें इन्होंने कुछ बोली। इन्होंने प्रोफेट मोहम्मद की शादियों के बारे में कुछ अनाप शनाप बातें कही और भी कुछ ऐसी बातों का उल्लेख किया जो कि एक सब व्यक्ति को नहीं करना चाहिए था। लिहाजा जो इस्लाम धर्म को मानते हैं उन्हें बुरा लगा, उन्हें सही नहीं लगा कि उनके प्रोफेट मोहम्मद साहब के बारे में इस तरीके के अनाप शनाप बातें यदि कोई करे तो किसी को भी अच्छा नहीं लगेगा। हमें भी हमारे भगवान, हमारे देवता के अगेंस्ट कोई बात करेगा तो हमें भी अच्छा नहीं लगेगा। But anyway, we are not here to discuss the political agenda here, तो पॉलिटिक्स की बातों को हम छोड़ते हैं, हम लीगल इशूज पे आते हैं। इसके बाद क्या हुआ, देश में जगह जगह पे प्रोटेस्ट होना शुरू हो गया कि भाई आपने प्रोफेट मोहम्मद के अगेंस्ट ऐसा क्यों बोला, और यदि बोला तो ये दोनों को, नुपुर शर्मा को, नवीन जिंदल को, दोनों को पुलिस हिरासत में क्यों नहीं लिया गया, इन पे कार्रवाई क्यों नहीं हुई और इन पे कार्रवाई हो, इसकी मांग अलग-अलग जगह से आना शुरू हो गया। इसी तरीके का प्रोटेस्ट यूपी में भी हुआ और यूपी में जब प्रोटेस्ट हुआ तो चीजें बिगड़ गई। तो जो एक्यूज पर्सन थे उनके घर को तोड़ा गया। एक्यूज पर्सन मतलब जो प्रोटेस्ट में हिस्सा ले रहे थे, जो वहां प्रोटेस्ट कर रहे थे कि इनको क्यों नहीं पुलिस हिरासत में लिया जाए, इन पे कार्रवाई क्यों नहीं किया जाए। खैर, एक चीज मैं बताना भूल गया कि जैसे ही ये बातें आगे बढ़ी, Muslim countries of the world PM को अप्रोच करना शुरू किए कि इस तरीके का बयानबाजी प्रोफेट मोहम्मद के अगेंस्ट हो रहा है, तो बीजेपी के जो आला कमान है उन्होंने ये दोनों को, नुपुर शर्मा को, नवीन जिंदल को तत्कालिक प्रभाव से उस पोस्ट से हटा दिया कि आप नहीं हो सकती हैं, और जस्टिफिकेशन दिया दूसरे कंट्रीज को कि ये फ्रिंज एलिमेंट है, फ्रिंज एलिमेंट है, शरारती तत्व हैं जो जानबूझ करके देश के माहौल को बिगाड़ते हैं। अब मुझे समझ में नहीं आया कि आखिर ये यदि शरारती तत्व हैं तो इन्हें नेशनल स्पोक्स पर्सन क्यों बनाया गया, मुझे नहीं पता। खैर, हम इस पर बात भी नहीं करेंगे। अब हम बात करते हैं कि जब प्रोटेस्ट हुई और एक्यूज पर्सन जो उसमें हिस्सा लिए थे, UP Government ने उनके घर को तोड़ दिया और ये कहा पूरी जनता से कि यदि आप इस तरीके से प्रोटेस्ट करेंगे इलीगल तरीके से तो आपके घरों को भी तोड़ दिया जाएगा, इसीलिए आप प्रोटेस्ट नहीं करें। जब इस एक्यूज के घर को तोड़ा गया तो मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है जमात उलेमा ए हिंद, ये Supreme Court में अप्रोच कर गया और कहा कि आपने जो तोड़ा है इस तरीके के एक्यूज्ड को, जो प्रूवन गिल्टी नहीं है, अभी कन्विक्टेड नहीं है, किसी एक्यूज को पकड़ा और उसके घर को तोड़ दिया, ये जायज नहीं है और इसलिए अब यहां पे लीगल एंगल शुरू हो जाता है। तो मैटर चला गया कहां? Supreme Court ऑफ इंडिया में। Supreme Court में जब गया तो सबसे पहली बात तो आर्गुमेंट्स की होगी कि क्या-क्या आर्गुमेंट्स किए जाएंगे। पहला आर्गुमेंट यह कहा गया कि this is appalling, we have not seen this in this country, not during emergency, not in pre independence India, not just persons house, houses of their parents etcetera are demolished. This cannot be countenanced in a republic and in a country with rule of law. ये कहा जा रहा है कि ये क्या हो रहा है, मतलब किसी भी एक्यूज के घर को तोड़ दिया, उसके माँ बाप के घर को तोड़ दिया, उसके ग्रैंड पेरेंट्स के घर को तोड़ दिया। तो क्या ये रूल ऑफ लॉ एक कंट्री में जहां पे रूल ऑफ लॉ है, क्या इस तरीके की बातें हो सकती है? पहला आर्गुमेंट किया जा रहा है Supreme Court में। फिर जब बात आगे बढ़ी तो दूसरा आर्गुमेंट किया जा रहा है, it's justified saying these were illegal constructions, क्योंकि UP Government बोल रही है कि ये तो इलीगल कंस्ट्रक्शन था इसीलिए मैंने तोड़ा। Houses are demolished bringing in bulldozers, highest functionaries from Uttar Pradesh chief minister and downward have said bulldozers will be employed against those who take law into their own hands. अब यदि कोई प्रोटेस्ट कर रहा है तो उसके घर को तोड़ा जाएगा, ऐसा बोला जा रहा है सीएम के द्वारा, उनके अधिकारी के द्वारा ऐसा बोला जा रहा है, बोला कि ये चीज़ सही नहीं है, यदि प्रोटेस्ट किया जा रहा है, देश में प्रोटेस्ट करना उनका फंडामेंटल राइट है। हाँ, यदि वहाँ पे वो कुछ गलत करते हैं, किसी सरकारी संपत्ति का तोड़फोड़ करते हैं, तो उनको पेनलाइज किया जा सकता है, बट उनके घर को तोड़ना is not the legal solution, ये कहा जा रहा है। फिर आर्गुमेंट हो रहा है कि भाई आपने क्यों तोड़ा, तो ये कहा गया कि ये इलीगल कंस्ट्रक्शन था इसलिए तोड़ दिया गया। तो एक एक्ट है यूपी में, UP urban planning and development act 1973 का है, उसके सेक्शन 27 का हवाला दिया गया और इसमें कहा गया इनकेस यदि आपको तोड़ना ही है, यदि आपको लगता है कि इलीगल कंस्ट्रक्शन है, तो इस सेक्शन के अकॉर्डिंग आपको पहले 15 दिन पहले नोटिस देना होता है। आपने इसको फॉलो नहीं किया, आपने नोटिस नहीं दिया, आपने बुलडोजर मंगा करके उसके घर को तोड़ दिया। It shows that your intentions were mala fide. Intentions गलत है, आप जानबूझ करके इसके घर को तोड़ रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं वैसे एक्यूज्ड को जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, ऐसा आर्गुमेंट किया जा रहा है। चलिए आर्गुमेंट की बात जब हो गई तो काउंटर आर्गुमेंट भी होगा। काउंटर आर्गुमेंट में सबसे पहला दो वकील थे स्टेट की तरफ से, स्टेट ऑफ यूपी की तरफ से, पहला सॉलिसिटर जनरल, दूसरा मेहता जी। पहला आर्गुमेंट ये हो रहा है कि भाई देखो ऐसा है कि आप क्यों आए हो कोर्ट में, ना तो आपका घर टूटा है, जिसका घर टूटता वो आ जाता, आपका घर नहीं टूटा। मतलब ये किसको कह रहे हैं, ये जो ऑर्गेनाइजेशन आया है जमात उलेमा हिंद, उसको कहा जा रहा है कि आप क्यों आ रहे हो, आपका लोकस नहीं बनता।
आप यहां पे नहीं आ सकते, इस तरीके का आर्गुमेंट नहीं कर सकते, लोकस ही नहीं है। UP government oppose the application stating that Jamiat Ulema Hind has no locus in the matter. Locus ही नहीं है तो इसके केस को डिसमिस कर दिया जाए, खत्म कर दिया जाए। तो जज को इंटरवीन करना पड़ा, जज को इंटरवीन करना पड़ा और कहा गया जज के द्वारा कि नहीं, this is not sound logical argument, we have to be conscious. जज साहब बोल रहे हैं we have to be conscious of the fact that these people whose houses are demolished may not be able to approach this court. तो ये कोर्ट कॉन्शियस है इस बात से, जिसका घर टूटा है, उसके सारे सामान बिखर गए, वो सब कुछ छोड़ करके कोर्ट कैसे आएगा? तो कोई भी यदि आ गया उसके बिहाफ पे तो ये चलेगा, ये जायज आर्गुमेंट आपका नहीं है, ये कोर्ट ने ऑब्जर्व किया। फिर उसके बाद दूसरे वकील एडवोकेट हरीश साल्वे, जाने माने वकील हैं, UP Government को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इसमें, और उन्होंने कहा कि देखो सर, ऐसा है कि ये जो राइट में थे, जो उपद्रव वहां मचाए, वो एक्यूज के घर को नहीं तोड़ा गया, इन्हें पहले ही नोटिस दे दिया जा चुका था, मई में ही नोटिस दिया जा चुका था, और ये कंप्लाई नहीं किए नोटिस का, इसलिए तोड़ा गया है। ऐसा नहीं है कि जो राइट में थे, जो उपद्रव मचाए थे, उनके घर को तोड़ा गया, ऐसा नहीं है। हालांकि गवर्नमेंट तो यही कह रही थी जनता को, लेकिन कोर्ट में तो अलग बात कर रही है ना। तो साल्वे साहब कह रहे हैं कि नहीं, मैंने तो उन्हीं का घर तोड़ा है, मतलब गवर्नमेंट ने उन्हीं का घर तोड़ा है जिनको नोटिस दिया गया था, और इससे इसका कोई वास्ता नहीं है, कोई ताल्लुकात नहीं है। ये जो राइट हुआ या ये जो अभी प्रोटेस्ट हुआ, इससे इसका कोई लेना देना नहीं है। और स्टेट गवर्नमेंट ने रिक्वेस्ट किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से कि मुझे 3 दिन का समय दिया जाए, 3 डेज टाइम इन्होंने रिक्वेस्ट किया ताकि ये सारी बातों को कंपाइल करके एफिडेविट पे डाल सकें कि हाँ, ये पहले से काम शुरू हो गया था और इसमें प्रेजेंट एक्यूज्ड जो भी व्यक्ति है इसका राइट से क्या ताल्लुकात है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हरीश साल्वे जी कह रहे हैं कि there are 3 instances in Prayagraj, notice was issued in May, much before the riot. On 25 May demolition order was passed and the property is valuable, so people are not those who could not approach. तो कह रहे हैं कि नहीं, ये तो पहले से मई में नोटिस दिया गया था, इसका राइट से कोई लेना देना नहीं है। तो कुल मिलाकर के ये आर्गुमेंट हुए। उसके बाद माननीय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इनको 3 दिन का समय दिया और 3 दिन में कहा कि आप मुझे जो भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जिससे ये शो हो सके on, on oath, on affidavit, आप कोर्ट में फाइल करें। किसी भी तरीके का इंजंक्टरी ऑर्डर नहीं पास किया गया कोर्ट के द्वारा, बट इतना जरूर कहा गया कि यदि डिमोलिश हो भी रहा है, demolition यदि हो रहा है, तो that must be done in accordance with the law. कौन सा लॉ? वही लॉ की बात जो मैं आपको बताया था ऊपर में, UP urban planning and development act, जिसमें 15 दिन का नोटिस की बात करता है। इस तरीके से यदि आप एक्यूज्ड के घर को उसको टारगेट करके यदि तोड़ेंगे तो ये तो लॉ में कभी सस्टेन कर ही नहीं सकता, पॉसिबल नहीं है। लेकिन इसके लिए हमें शो करना पड़ेगा, we have to prove in the court of law, इसीलिए समय दिया गया। अगले डेट में ये चीज़ें क्लियर होगी कि ये जो घर टूटा है इसके लिए नोटिस पहले ही दिया जा चुका था, इसका राइट से कोई लेना देना नहीं है। यदि ऐसा UP Government कर पाती है तो ठीक है, नहीं कर पाती है तो जाहिर सी बात है एक ऑर्डर पास किया जा सकता है माननीय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से, जिसमें प्रोहिबिशन किया जा सकता है, उनको प्रोहिबिट किया जा सकता है कि इस तरीके का टारगेटेड demolition शायद ना करें। खैर जो भी होगा हम बाद में देखेंगे, आपको अवगत कराएंगे। इस वीडियो के माध्यम से हमें यह जानना जरूरी था कि आखिर लॉ का डेवलपमेंट कैसे होता है, लीगल मशीनरी कैसे फंक्शन करती है। आपको हर चीज़ का डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, चाहे आप स्टेट हो या दूसरा पार्टी हो। यदि स्टेट दे पाएगी तो ठीक है, नहीं दे पाएगी तो जिस तरीके से वहाँ पे जो पिटिशनर्स अभी कोर्ट में गए हैं वो प्रूफ करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग उन्हें रिलीफ मिलेगा। तो फिलहाल के लिए हमें इस वीडियो से इतना सीखना है कि UP Government जो जनता को ये कह रही है कि जो राइट में हिस्सा लेंगे, जो प्रोटेस्ट में हिस्सा लेंगे, उनके घर को तोड़ दिया जाएगा, ये बात कोर्ट में ये नहीं कह रहे, ये बात कोर्ट में नहीं कहा जा रहा। कोर्ट में कहा जा रहा नहीं जी इससे इसका कोई लेना देना नहीं है, दोनों अलग अलग चीज़। तो जनता को मूर्ख बनाने वाली बात आज से नहीं पहले से ही हो रही है। मैं इस देश के तमाम लोगों से गुजारिश करता हूं, लीगल डेवलपमेंट को फॉलो करें, लीगल लिटरेसी को बढ़ाइए, तभी आप चीज़ों को समझ पाएंगे। अदरवाइज जनता में कुछ और होगा, कोर्ट में कुछ और होगा। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। अभी कुछ दिन पहले जनता में ये हो रहा था कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और कोर्ट में ये हो रहा था कि नहीं लड़कियों को अलाउ मत करो एनडीए में एडमिशन लेने के लिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने बहुत जबरदस्त फटकार लगाई थी इंडियन आर्म फोर्सेस को, और फिर जाकर के एनडीए में एडमिशन लड़कियों का अब शुरू हुआ। तो ये चीज़ें जब तक आप नहीं समझेंगे लीगल डेवलपमेंट को, तब तक ये पॉलिटिकल पार्टियां आपको मूर्ख बनाते रहे। कोई भी पार्टी हो, डजंट मैटर। आशा करता हूं कि इससे जरूर कुछ ना कुछ नया सीखा होगा। यदि ऐसा है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ताकि इसी तरीके का ऑथेंटिक लीगल जानकारी आपके डोर स्टेप तक मैं पहुंचाता रहूं। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में। नमस्कार।